राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की रिहाई का मामला एक बार फिर से तुल पकड़ रहा है। लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल Tejprtap yadav ने सोशल मीडिया पर उनकी रिहाई को लेकर के कैंपेन चलाया है, हैशटैग रिलीज lalu yadav. आज इसको लेकर के Tejprtap yadav पूरे बिहार से पोस्टकार्ड को इकट्ठा करके राष्ट्रपति भवन भेजने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम निशा ओझा है और आप D T W twenty four news देख रहे हैं। चारा घोटाले मामले में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव बीमार चल रहे हैं। दिल्ली के एम्स में उनका इलाज हो रहा है और इसी समय उनकी रिहाई की मांग भी तेज हो गई है। उनके बड़े बेटे Tejprtap yadav ने सोशल मीडिया पर उनकी रिहाई के लिए मुहिम छेड़ दिया है और वो ज्यादा से ज्यादा लोगों से ये रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि वो इस मुहिम से जुड़े। Tejprtap yadav द्वारा चलाए गए आजादी पत्र मुहिम के तहत बिहार भर से जमा चिट्ठियों को दिल्ली भेजा जाएगा। जानकारी के मुताबिक आज शाम चार बजे पटना स्थित जी पी ओ से Tejprtap yadav पूरे बिहार भर से आए आज़ादी पत्र को राष्ट्रपति भवन के लिए पोस्ट करेंगे। आपको बता दें कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले से जुड़े मामले में सजा काट रहे हैं। उनकी तबीयत बिगड़ने के बाद बेहतर इलाज के लिए उन्हें रांची के रिम्स से दिल्ली की एम्स में शिफ्ट कर दिया गया है। हालांकि दिल्ली जाने के बाद लालू प्रसाद यादव की तबीयत पहले से बेहतर है। उनकी स्वास्थ्य की निगरानी के लिए परिवार के लोग भी उनके साथ हैं। लेकिन उनकी रिहाई के लिए बड़े बेटे Tejprtap yadav ने सोशल मीडिया के साथ साथ राजद के छात्र संगठन की तरफ से भी रिहाई को लेकर के मुहिम चलाया है। इसके तहत सभी विश्वविद्यालय के छात्रों को भी लालू प्रसाद यादव की रिहाई के चलाई गई मुहिम में जोड़ा गया है। जब से लालू प्रसाद यादव की तबीयत ज्यादा बिगड़ने की खबर बिहार के लोगों को मिली है, तब से उनकी चिंता कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है। Tejprtap yadav ने कई बार ये कहा है कि लालू जी को झूठे मुकदमे में फंसा दिया गया है। जो लोग इस मामले में फंसे थे उन्हें छोड़ दिया गया, लेकिन गरीबों की आवाज लालू प्रसाद यादव जी को तबीयत खराब होने के बावजूद भी जेल में बंद रखा गया है। कैंपेन को लेकर के Tejprtap yadav ने कहा कि इसे शुरू किया गया है और इस मुहिम को पूरे देश में चलाया जाएगा। हम महामहिम राष्ट्रपति से लालू जी की रिहाई की मांग करेंगे। आज उसी मुहिम के तहत वो देश भर से प्राप्त सभी आज़ादी पत्रों को दिल्ली भेजने वाले हैं। सोशल मीडिया पर इस मुहिम का कितना असर होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन फिलहाल अभी लालू प्रसाद यादव का इलाज दिल्ली के एम्स में चल रहा है और उनकी कुशल स्वास्थ्य की कामना पूरा बिहार कर रहा है। लेकिन सबकी यही मांग है कि तबीयत खराब होने की वजह से लालू प्रसाद यादव को अब जेल से रिहा कर देना चाहिए। बहरहाल आप इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिएगा। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।